Hello friends, Radhe Radhe, welcome to neetkrishu creation. तो आज हम एक ठाकुर जी की पोशाक का वीडियो लेके आए हैं। ये पोशाक हमने पाँच और छः नंबर ठाकुर जी के लिए बनाई है। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही खूबसूरत सी ये पोशाक है, बहुत ही प्यारी सी लग रही है। इसमें हमने फैब्रिक और नेट का दोनों का यूज़ किया है और ये बहुत ही कम सामान से इस पोशाक को हमने बनाया। तो चलिए हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने डायामीटर को पहले से ही रेडी करके रख लिया है। तो हमने इसमें ये कॉटन फैब्रिक का यूज़ किया हुआ है, बीच में हमने इसमें डायमीटर के लिए पेस्टिंग पेपर का यूज़ किया हुआ है और ये हमने फ्रिल को भी रेडी करके रखा हुआ है। देखिए ये डायमीटर हमारा सवा सात इंच का है। तो ये पोशाक हम पाँच और छः नंबर ठाकुर जी के लिए बना रहे हैं। देखिए इस प्रकार से हम इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और जो कमर का कट है वो उसे कर लेते हैं। हमने यहाँ पे कमर की कटिंग नहीं की है, तो ये पौन पौन इंच पे मार्क किया हुआ है। देखिए इसको गोलाई देते हैं इस प्रकार से। तो देखिए हम मार्किंग कर ली है। अब हम इसको इस तरह से मेज़र कर लेते हैं। तो ये हमारा ये डेढ़ इंच से एक पॉइंट कम था। चलिए इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर ली है। देखिए ओपन करने से कुछ इस प्रकार से है। अब हम यहाँ पे सेंटर से ओपन करेंगे तो इसके लिए यहाँ से कटिंग कर लेते हैं। ये हमने कटिंग कर लिया। अब इस कटिंग करने के बाद यहाँ पे देखिए इस प्रकार से हम इसमें सिलाई लगाते हुए जाएंगे। तो चलिए हम पहले इसे स्टिच कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ हमने इसको स्टिच कर लिया है। तो चलिए अब हम इसमें जो हमने फ्रिल बनाई थी उससे लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने ये सवा चार इंच में फैब्रिक नेट फैब्रिक लिया था और उसे डबल करके इस तरह से हमने फ्रिल को रेडी किया हुआ है। तो चलिए हम फ्रिल को स्टिच करेंगे। तो देखिए हम यहाँ पे इस तरह से किनारे से रखते हुए इसको पूरे में स्टिच कर लेंगे। इस प्रकार से रखेंगे और इसे स्टिच करना स्टार्ट करते हैं। देखिए हमें यहाँ पे किनारे से रखते हुए जाना है, स्टिच कर लेना है। देखिए हमारा यहाँ पे पूरा हो गया है, थोड़ा सा बचा है तो इसे हम कट कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे कट कर लिया है और इसे स्टिच करते इस प्रकार से स्टिच करके धागा कट कर लेंगे। देखिए यहाँ पे हम जो सिलाई लगाएंगे तो यहाँ दो तीन बार लगा देते हैं, इससे हमारी सिलाई मजबूत हो जाए, निकले ना सिलाई। और इसमें जो भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक प्लेट निकल गई थी तो उसका थोड़ा सा बड़ा हो गया था, उसे हमने कट कर दिया है। अब हम यहाँ पे इस तरह से लेस रखेंगे। लेस आप अपनी पसंद से रखिएगा, यहाँ पे गोल्डन लेस भी लगा सकते हैं। तो इस प्रकार से इस लेस को रखते हुए और हमें जो हमने सिलाई लगाई थी नेट फैब्रिक की, तो उसको दबाते हुए इसे स्टिच करना है। देखिए अब इस पर हम डबल सिलाई लगाएंगे। तो चलिए इस पर भी सिलाई लगा देते हैं। तो चलिए देखिए ये हमारा स्टिच हो गया है। अब हम इसमें टिश्यू रिबन लगाएंगे। तो टिश्यू रिबन हम देखिए जहाँ से हमने ऊपर ओपन किया है ना, तो वहाँ पर हमें टिश्यू रिबन लगाना है। तो इसको भी यहाँ से इस तरह से फोल्ड करेंगे टिश्यू रिबन को और इस तरह से रखते हुए इसको स्टिच कर लेंगे। देखिए इस प्रकार से इसे दबाते हुए अच्छे से दबाएंगे, दोनों साइड हमारा ये स्टिच हो जाए। स्टिच हो गया है, धागा कट कर लेंगे। इसी प्रकार से हम दूसरी साइड भी कर लेते हैं। तो देखिए हमें यहाँ पे ऊपर की साइड से रख के लाना है इस तरह से, उसको स्टिच कर लेना है। अब इसे हम कट करेंगे यहाँ से थोड़ा सा फोल्ड करते हुए आधा इंच लगभग अंदर की साइड में इसको स्टिच कर लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ भी स्टिच कर लिया है इसे।
देखिए हमारी जो सिलाई लास्ट की रहती है तो इसे हम दो तीन बार आगे पीछे करते हुए इस तरह से स्टिच कर लेते हैं। तो इसमें जो भी एक्स्ट्रा धागे हम उनको कट कर लेंगे। चलिए अब हम इसमें नेफा लगाएंगे। तो नेफे के लिए हमने ये और एक पट्टी ली हुई है और इस प्रकार से देखिए रखेंगे उल्टा करके इसके ऊपर। और इसको यहाँ पे हम जब हमारा सर्कल वाला घेरा होता है बनाते हैं तो हम इसमें इस तरह से और एक पट्टी लगाते हैं। और हम सीधी पट्टी से जब पोशाक बनाते हैं तो उसमें हमें सीधी पट्टी लगाने में कोई दिक्कत नहीं होती। इसमें हमें और एक पट्टी लगाएंगे तो ये अच्छे से सिला जाएगा हमारा ये। तो देखिए इसे स्टिच कर लिया है। जो भी इसमें एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम इस तरह से कट कर देंगे और फिर से हमने हमारा ये सीधे साइड को फोल्ड होगा। अब हम इसमें डोरी रखेंगे। देखिए फोल्ड करेंगे, डोरी रखते हुए इस प्रकार से स्टिच कर लेंगे। देखिए अब यहाँ पे स्टिच करना है तो हमें स्टिच करते हुए ये ध्यान रखना है कि हमारी इसमें डोरी स्टिच ना हो। देखिए फ्रेंड्स अब हमने यहाँ इसे स्टिच कर लिया है। लास्ट की सिलाई हम जब भी उतारते हैं तो फिर हम यहाँ पे दो तीन बार लगाते हुए ही रखेंगे। अब हम यहाँ पे एक लेस स्टिच करेंगे। तो हमने यहाँ पे एक गोल्डन कलर का लेस ले लिया है, पतला वाला थोड़ा, और इसको स्टिच कर देंगे। इससे हमारी पोशाक बहुत ही खूबसूरत लगेगी। और अंदर की साइड में इसे फोल्ड करते हुए लेस को डबल सिलाई लगाते हुए इसे स्टिच कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने इसे स्टिच कर लिया है। ये हमारी पोशाक रेडी हो गई है। अब हम टॉप पार्ट रेडी करेंगे। तो उसके लिए हमने देखिए कॉटन वाला फैब्रिक लिया हुआ है डबल करके। देखिए हमारा सवा दो इंच चौड़ाई है इसकी और लंबाई हमारी साढ़े सात इंच है। देखिए अब यहाँ पे हम तीन इंच पर मार्क करेंगे जहाँ से हम सेंटर निकालेंगे इसका।
तो यहाँ पे कट कर लेंगे हम। तो देखिए इस प्रकार से कट कर लिया है। अब हमने ये फ्रिल बना के रखी है, तो इसको कपड़े की जो चौड़ाई ली थी हमने नेट फैब्रिक, तो इसको दो इंच की चौड़ाई का फैब्रिक लिया था और यहाँ से हमने फ्रिल बना के रखी थी। अब हमने इसको कट कर लिया है। जहाँ हमारा हमने सेंटर निकाला था, कट निकाला, तो वो फ्रिल हमें यहाँ वहाँ पे रखनी है। जो कट था वो हमें फ्रिल के बीच में लेके आना है। इस प्रकार से इसको स्टिच करेंगे। देखिए ये स्टिच हो गया है। हमने ये फ्रिल सीधे साइड से रख के स्टिच किया है, सीधा फैब्रिक रखा था उसके ऊपर। अब देखिए इस प्रकार से ये आ जाएगा हमारा इस तरह से। सेम इसी तरह से हम यहाँ से भी फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर रखते हुए इस प्रकार से हम इसे स्टिच कर लेंगे। इससे हमारी जो सिलाई है वो हमारी सारी अंदर चली जाएगी। हम किधर से भी इसे सीधा रख सकते हैं, दोनों साइड से हमारा सीधा ही लगेगा। देखिए इसी प्रकार से हमने दूसरे वाले को रेडी करके रख रखा है। देखिए इस प्रकार से हो गया है। अब हम आगे की साइड में जहाँ हम थोड़ा सा ज्वाइन करते हैं तो हम लगभग यहाँ पे डेढ़ इंच में इस तरह से ज्वाइन कर लेंगे, वापस कर लेंगे सिलाई। इस तरह से देखिए हमने इसको रेडी किया है। अब देखिए हम यहाँ पे एक गोटा पट्टी स्टिच कर लेंगे, इससे हमारा देखने में थोड़ा सुंदर लगने लगेगा। सेम इसी प्रकार से हम दूसरी साइड भी स्टिच कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हम कट कर लेते हैं और हम दूसरी साइड भी स्टिच करेंगे इसको। देखिए हमने यहाँ दोनों साइड स्टिच कर लिया है। तो ये हमारे ऊपर का टॉप पार्ट रेडी हो गया है। अब हम यहाँ पे घेर को ले लेंगे। तो हमने घेर को इस तरह से देखिए फोल्ड करेंगे, बीच में इसका सेंटर निकालेंगे। तो सेंटर पे इस प्रकार से लेंगे, मार्क कर लेंगे एक।
देखिए यहाँ पर हमने सेंटर पर मार्क किया हुआ है। अब हम टॉप पार्ट को रखेंगे। टॉप पार्ट का सेंटर से उस घेरे के सेंटर, टॉप पार्ट का सेंटर से सेंटर को मिलाते हुए इसको स्टिच कर लेंगे। यहाँ पे जो सिलाई लगाएंगे तो हमें यहाँ पे इस तरह से लगानी है, हमारी डोरी है वो हमारी स्टिच ना हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ हमने स्टिच कर लिया है। अब धागा कट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये स्टिच हो गया हमारा। तो हम ठाकुर जी को पहनाएंगे। तो देखिए इस प्रकार से पहनाएंगे। इस तरह से हमने जो टॉप पार्ट बनाया होता है तो इसमें हम ठाकुर जी को जब ये पोशाक पहनाते हैं तो बहुत ही अच्छी फिटिंग आती है, क्योंकि हम अपनी मर्जी से इसे जहाँ ठाकुर जी के हिसाब से इसे सेट कर सकते हैं। देखिए इसे हमने इस तरह से रेडी कर लिया है। अब हमने यहाँ पे तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कितनी खूबसूरत सी पोशाक ये रेडी हो गई है हमारी, बहुत ही सुंदर सी। तो चलिए अब हम इसको डेकोरेट करेंगे। तो मैंने यहाँ पे जो घेरा वाला पार्ट था उससे पहले ही डेकोरेट करके सूखने के लिए छोड़ दिया था। तो ये हो गया। इस तरह से हमने ये स्टोन थे वही हमने ग्लू की हेल्प से इसको चिपका दिया। तो ये वाला हमने ग्लू लिया हुआ था। अब हम यहाँ पे टॉप पार्ट में भी थोड़ा सा चिप डेकोरेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे भी हम दो तीन नग लगा देंगे। देखिए इस प्रकार से ये वाला हम जो स्टोन इससे लगाते हैं ना तो इससे बिल्कुल नहीं छूटता है, वॉश करने पे भी बहुत ही अच्छे से चिपक जाता है। देखिए इस तरह से हम इसे सेम उसी इसी तरह से हम दूसरे वाले टॉप उसको भी रेडी कर लेंगे। इससे हमारी पोशाक बहुत ही खूबसूरत लग रही है। तो देखिए डेकोरेट हो गया है। अब हम यहाँ पे कुछ पैच वर्क लेंगे। देखिए इस प्रकार से। अब इन्हें हम जो प्रिंटेड फैब्रिक है उसके ऊपर लगाएंगे, जो कॉटन वाला है। तो इस तरह से हमने ग्लू की हेल्प से इसे भी लगाना है। ये भी हमारे बिल्कुल छूटते नहीं है सूखने के बाद, बहुत ही अच्छे से, बहुत ही अच्छी खूबसूरत पोशाक लगेगी। अगर आपको पसंद आए तो आप भी अपने ठाकुर जी के लिए बनाइए। हरे कृष्णा, राधे राधे।